सब्सक्राइब कीजिए Shyama tips चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए ताकि आप लोगों को मिल सके हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले।
Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज मैं आप लोगों को बताने जा रही हूँ एक ऐसी समस्या के बारे में जिसे हर कोई इंसान फेस करता है। वो समस्या है नस पे नस चढ़ जाना। कभी सोते टाइम, कभी चलते टाइम और कभी एक ही जगह पर ज्यादा देर तक बैठे रहने से हमारी नस पे नस चढ़ जाती है और असहनीय दर्द हो जाता है। उस दर्द से आप लोग कैसे छुटकारा पा सकते हैं वो मैं आज आप लोगों को इस वीडियो में बताने जा रही हूँ। आज हर किसी का जीवन तनाव भरा व परेशानियों से घिरा हुआ है, जिसे देखो किसी न किसी बीमारी से जूझ रहा है। आए दिन शरीर से जुड़ी कोई न कोई परेशानी सामने ही जाती है। जाहिर है इन परेशानियों के बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे कि खान पान में लापरवाही, शरीर की समस्याओं को नजरअंदाज कर देना, वक्त पर ना सोना आदि। इन सभी समस्याओं में से एक और आम परेशानी है जो यकीनन आप लोगों में या खुद में आपने देखा होगा, और वो आम समस्या है नस पे नस चढ़ जाना, जो अधिकांश लोगों में देखा गया है। यह परेशानी नसों में होने वाले तनाव के कारण पैदा होती है, जिसके कारण एक असहनीय दर्द उत्पन्न होता है। चिंता की बात तो यह है फ्रेंड्स कि ये समस्या कभी भी शरीर पर हावी हो जाती है, अब चाहे वो दिन का वक्त हो या फिर इंसान जब रात में नींद में सो रहा हो। ऐसे में व्यक्ति कुछ सोच नहीं पाता, हमें पता ही नहीं होता कि इस परेशानी से कैसा निपटा जाए और मजबूरन हमें इस दर्द को चुपचाप सहना पड़ जाता है। नस पर नस चढ़ जाने की यह समस्या कई बार शरीर में कमजोरी आने के कारण भी हो सकती है, लेकिन अब आपको इस दर्द से घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज मैं आपके लिए कुछ ऐसे सरल और आसान उपाय के बारे में आप लोगों को बताऊंगी जिससे आपको इस दर्द से छुटकारा मिल जाएगा। पहले फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बताऊंगी कि हमें कौन से उपाय करने होंगे और बाद में मैं आप लोगों को बताऊंगी वो कौन सी एक चीज है जो आप लोगों को लेनी है। अगर आपके दाएं पैर की नस चढ़ी है तो आपको बस अपने बाएं तरफ के कान के नीचे के भाग को हल्के हाथ से दबाना है। कुछ सेकंड के लिए उसे दबाकर रखें, दर्द में तुरंत राहत महसूस होगी। ऐसी स्थिति में आपको हमेशा तनाव के विपरीत तरफ में कान के भाग को दबाना चाहिए। यदि नस चढ़ने की समस्या अक्सर होती है आप लोगों को, तो इससे छुटकारा पाने का सबसे बेहतरीन और आसान उपाय है कि आप अपने हथेली में थोड़ा सा नमक ले लें और फिर उसे धीरे धीरे चाटते रहें। ऐसा करने से कुछ ही देर में आपको फर्क महसूस हो जाएगा। और अगर आप लोगों को हाई बी पी की समस्या है तो आप लोग ऐसा ना करें, क्योंकि ऐसा करने से आपका हाई बी पी और बढ़ सकता है। फ्रेंड्स, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि शरीर में पोटेशियम की मात्रा कम होने के कारण भी नस चढ़ने की समस्या का सामना करना पड़ सकता है।
ऐसे में इस दर्द से निजात पाने का सबसे आसान उपाय है केले का सेवन। केले में प्रचुर मात्रा में पोटेशियम मौजूद होता है, जिसके कारण शरीर में पोटेशियम का स्तर बढ़ जाता है और यह परेशानी खत्म हो जाती है। दीवार के सहारे खड़े होकर अपने दोनों हाथ दीवार पर रखें और अपने पैर को धीरे धीरे पीछे की तरफ स्ट्रेच करें। ऐसे करने से मांसपेशियों में खिंचाव आता है और वो मुड़ती नहीं है और उनमें ऐंठन भी नहीं आती है। अगर ऐंठन उतर जाए उसके बाद भी दर्द हो तो बर्फ से सिकाई करें या गुनगुने पानी में नमक डालकर उसमें थोड़ी देर पैर रखें। कमजोरी की वजह से भी नस पर नस चढ़ जाती है। इसके लिए रोजाना अपने आहार में बादाम, किशमिश और अखरोट जरूर शामिल करें। ये जो मैंने आप लोगों को बोला कि आप लोगों को एक ऐसी चीज बताऊंगी जिसे खाने से ये जो बीमारी है उससे छुटकारा मिल सकता है, क्योंकि ये बीमारी कमजोरी की वजह से नसें चढ़ जाती हैं, उससे ये प्रॉब्लम होती है। तो, तो आप लोगों को रेगुलर ही बादाम, किशमिश और अखरोट खाने होंगे, क्योंकि इसको खाने से आपकी जो नसों में कमजोरी आ जाती है वो खत्म हो जाती है। अगर आप लोगों को बादाम और किशमिश अच्छा नहीं लगता है या आप उसे नहीं खाना चाहते हैं तो आप लोग अखरोट को जरूर खाएं। यदि सोते वक्त आपकी नस चढ़ी है तो आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है, बस अपने पैर को किसी ऊंची जगह पर रख दें या फिर आप अपने पैर के नीचे तकिया रखकर भी सो सकते हैं। ऐसा करने से भी आपको थोड़ी देर में आराम मिल जाएगा। और अगर तनाव ज्यादा देर से परेशान कर रहा है आप लोगों को तो आप उस पर तेल की मालिश भी कर सकते हैं, इससे भी आप लोगों को जल्द ही राहत मिलेगी। तो फ्रेंड्स, ये इन्फॉर्मेशन थी नस पे नस चढ़ जाने की समस्या से आप लोग कैसे निजात पा सकते हैं और आप लोगों को कौन से उपाय करने होंगे जिससे ये समस्या पूरी तरह से खत्म हो जाए। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई ये हेल्थ इन्फॉर्मेशन कैसी लगी प्लीज अपने कमेंट्स के द्वारा मुझे जरूर बताएं। और अगर आप लोगों को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ मेरी वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching my video.